Hello everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का एक बहुत Important और हर साल पूछे जाने वाला टॉपिक जिसका नाम है HDFS. So HDFS का मतलब होता है हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम। इसको क्यों यूज किया जाता है, क्या इसके फीचर्स हैं, कैसी इसकी वर्किंग रहती है, इनसे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम ये सभी चीजों को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स, लास्ट लेक्चर में आप सभी ने देखा था कि बिग डेटा क्या होता है। बिग डेटा मतलब लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा को हम कैसे स्टोर कर सकते हैं, कैसे प्रोसेस कर सकते हैं, कैसे हम उसको यूज कर सकते हैं। सो बिग डेटा को किस तरह से स्टोर किया जाता है ये हमें बताता है HDFS। सो डिटेल में हम इसकी वर्किंग देखेंगे। उस पे जाने से पहले अगर आप भी जून 2023 एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी के Computer Science प्रिपरेशन के लिए रिवीजन क्रैश कोर्स हमने लॉन्च किया है, जो कि आपको 100% सिलेक्शन की गारंटी देता है। एग्जाम का क्या पैटर्न है, क्या डिफिकल्टी लेवल है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ही ये पेपर 2 Computer Science का क्रैश कोर्स हमने आपके लिए लाया है। इसके साथ ही हम आपको Paper 1 बिल्कुल फ्री प्रोवाइड कराते हैं, जो कि JRF लेने में आपको मदद करेगा। पेपर 2 Computer Science में हम आपको फुल सिलेबस वीडियो लेक्चर्स यानी कि Computer Science के 10 यूनिट्स के वीडियो लेक्चर्स के साथ आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। स्मार्ट ट्रिक्स से यहाँ पर आपको हर एक चीज बताई जाती है, फुल सिलेबस नोट्स मिलेंगे पीडीएफ फॉर्मेट में, जिसको आप इजिली डाउनलोड कर सकते हो। मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे जिसमें हर एक Important टॉपिक को भी कवर किया गया है एंड इसमें से as it is questions exam में बहुत बार पूछे जाते हैं और आप लोगों को बहुत मदद हो जाएगी फर्स्ट अटेम्प्ट में भी इस एग्जाम को qualify करने में। इसके साथ ही हम आपको फुल सिलेबस क्वेश्चन बैंक देते हैं जिसमें आपको सभी साल के previous year questions, most expected questions and most repeated questions की सीरीज मिलती है। इस स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर आप कांटेक्ट करके इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए आपको 60% ऑफ मैं दे रही हूँ, यानी कि इसके लिए आपको फीस पे करनी है सिर्फ 3999 एंड जून में आप लोगों को डेफिनेटली ये कोर्स सक्सेस दिलाकर ही रहेगा। इसके अलावा अगर आप पहले फ्री वीडियोस देखना चाहते हो तो Global Online app को डाउनलोड कर लीजिए। ऐप डाउनलोड करने के बाद store section पर जाओगे तो कोर्सेज में आपको सारी जानकारी मिल जाएगी, या फिर सर्च बार में जाकर के भी आप किसी भी पर्टिकुलर कोर्स को सर्च कर सकते हो। UGC NET Computer Science search करोगे, आपके सामने इसका ओवरव्यू आ जाएगा जो कि ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। कंटेंट सेक्शन पर जाते ही आप यहाँ पर देख सकते हो कंप्लीट Paper 1 आपके लिए बिल्कुल फ्री हमने रखा है एंड उसके बाद Paper 2 के यूनिट वाइज सेपरेट फोल्डर्स आपको मिलेंगे जिसमें कि थ्योरी लेक्चर्स, एमसीक्यू सीरीज और नोट्स हैं। साथ ही आपको यहाँ पर टॉपिक वाइज टेस्ट भी इस तरह से मिल जाएंगे ताकि आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ आपकी रिविजन भी बहुत अच्छे से होती रहे। तो आप सभी स्टूडेंट्स आज ही इसको ज्वाइन करके अपने ड्रीम की ओर एक स्टेप आगे बढ़ सकते हो।
सो, इसी के साथ बढ़ते हैं अपने टॉपिक की ओर जो कि है HDFS। सो HDFS का मतलब होता है हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम। सो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि आज के समय में हम लोग बिग डेटा को यूज करते हैं, यानी कि लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा हम लोग यूज करते हैं। एंड सबसे लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा, सबसे ज्यादा बिग डेटा कहाँ से आता है? ये किसी भी सोशल नेटवर्किंग साइट से हम लोगों को मिल सकता है, किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट से आप लोगों को मिल सकता है। इसका एक एग्जाम्पल हमने देखा था, ऑनलाइन फ्लाइट बुकिंग अगर आप करते हो, वो सारा डेटा बिग डेटा होता है। ये क्या होता है? ये अनस्ट्रक्चर्ड डेटा होता है एंड क्योंकि ये बहुत ज्यादा डेटा होता है तो इसको मैनेज करना थोड़ा सा डिफिकल्ट रह जाता है। ओके, सो बिग डेटा को कैसे स्टोर किया जाएगा ये हमें HDFS बताता है। एंड जब बिग डेटा प्रोसेसिंग की बात करते हैं, इस चीज को आप लोग नोट कीजिएगा कि जब भी हम लोग इस बिग डेटा के प्रोसेसिंग की बात करते हैं तो दो सबसे बड़े चैलेंज किसी भी पर्सन के सामने आते हैं। वो दो चैलेंज हैं, पहला है डेटा स्टोरेज का चैलेंज और दूसरा है डेटा प्रोसेसिंग का चैलेंज। ठीक है, सो जब भी हम डेटा प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, बिग डेटा प्रोसेसिंग की बात कर रहे हैं, सो इसमें हम लोगों को मदद करता है मैप रिड्यूस। ठीक है, ये वाला प्रोसेसिंग वाला पार्ट हमेशा मैप रिड्यूस ही देखता है। इसके बारे में हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी स्टोरेज की बात कर रहे हैं, सो स्टोरेज कैसे एफिशिएंट तरीके से हम डेटा को स्टोर करें ताकि बाद में कुछ देर बाद या कुछ दिनों के बाद कोई उस डेटा को यूज करना चाहे, उस डेटा को एक्सेस करना चाहे, ये सब चीजें हमें HDFS ही बताता है। Okay, it is somehow based on traditional file system. HDFS के लिए ऐसा नहीं है कि आप लोगों के पास पुराना सिस्टम है तो आप लोग HDFS को यूज नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। HDFS आपके traditional storage, traditional file system के ऊपर ही काम करता है। जैसे पहले हम लोग देखते थे लाइनक्स में या फिर और ऑपरेटिंग सिस्टम में हम हायरार्किकल फॉर्मेट में काम करते थे, उसी तरह से HDFS में भी हायरार्किकल फाइल सिस्टम को यूज किया जाता है to store the large amount of data. Okay, अब यहाँ पर देखो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा है तो उसको स्टोर कैसे किया जाएगा, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। सो डेटा को यहाँ पर स्टोर किया जाता है टेबुलर फॉर्मेट में। टेबुलर फॉर्मेट में बोल सकते हो, जैसे या हायरार्किकल मैंने आपको बताया, हायरार्किकल को आप स्टेजेस भी बोल सकते हो। सो डेटा को डिफरेंट डिफरेंट पार्टीशन में डिवाइड कर दिया जाता है, डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में इसको डिवाइड करके स्टोर किया जाता है। मान लीजिए मेरे पास 512 MB की कोई फाइल है, तो इस फाइल को हम कैसे HDFS की मदद से स्टोर कर सकते हैं इजीली, वो एक प्रोसेस ये रहेगा कि उसको छोटे-छोटे ब्लॉक्स में हम सेव करेंगे। एंड बाय डिफॉल्ट एग्जाम में ये पूछा जाता है कि बाय डिफॉल्ट जब भी हम HDFS की बात करते हैं सो नॉर्मल ब्लॉक साइज कितना होता है, अगर आपको पता है तो जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए। नॉर्मल ब्लॉक साइज में होता है 128 MB।
ये चाहे आपका 512 एमबी का डेटा है या फिर जितना भी बड़ा या जितना भी डेटा आपके पास होगा, ये जो ब्लॉक साइज होता है ये बाय डिफॉल्ट 128 एमबी के ही होते हैं। सो जितना जितना ये डेटा बढ़ता जाएगा उतने उतने ब्लॉक्स यहाँ पर ऐड होते जाएंगे, ठीक है। 128, 128 करके यहाँ पर ब्लॉक्स आगे ऐड होते रहेंगे, ठीक है। सो इस तरीके से HDFS big data को स्टोर करने में हमें मदद करता है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ डेफिनेशंस लिखी हैं जो कि सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ली हुई हैं। Hadoop itself is an open source distributed processing framework that manages data processing and storage of big data application. So मैंने आपको यही बताया कि स्टोरेज और प्रोसेसिंग में काम आता है, लेकिन मेजर फोकस इसका स्टोरेज पर रहता है। प्रोसेसिंग का मेजर फोकस किस पे रहता है? मैप रिड्यूस पर, ठीक है। सो ये एक open source distributed processing framework है, इसको नोट कर लीजिए। It is a key part of many Hadoop ecosystem technology and it provides a reliable means of managing pools of big data and supporting related big data analytics applications. So ये कुछ इसकी important definitions हैं। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम लोग इसकी और जानकारी लें जो कि एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सो हडूप जो था, Hadoop file system was developed using distributed file system, ठीक है। तो हडूप में कुछ नया नहीं है, ये आपका जो डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम था उसी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया था। एंड ये कमोडिटी हार्डवेयर पे, कमोडिटी हार्डवेयर के ऊपर इसको हम रन कर सकते हैं। एंड बाकी के जैसे डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम्स होते हैं, ठीक है, किसी भी डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम का आप एग्जांपल ले सकते हो। HDFS जो होता है ये हाईली फॉल्ट टॉलरेंट होता है एंड लो कॉस्ट हार्डवेयर के ध्यान में रखते हुए इसको डिजाइन किया गया है। यानी कि फॉल्ट्स, फॉल्ट्स जो भी हमारे सिस्टम में आते हैं उसको टॉलरेट करने की इसमें क्षमता बहुत ज्यादा होती है। एंड लो कॉस्ट हार्डवेयर होता है जिसको जिसकी वजह से इसको खरीद पाना, इसको यूज कर पाना, इसको वो मैनेज करना, ये बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं होता, ठीक अमाउंट पर ये कोई भी यूज कर सकता है। एंड ये क्या करता है, very large amount of data को स्टोर भी कर सकता है एंड इजीली एक बार डेटा को स्टोर कर लिया उसके बाद अगर कोई उस लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा से उस पर्टिकुलर फाइल को यूज करना चाहता है तो उसको भी कोई दिक्कत ना हो, इजीली वो कोई यूजर अपने डेटा को एक्सेस कर सके, ये फैसिलिटी भी ये हमें प्रोवाइड करवाता है। सो वर्किंग के साथ हम देखते हैं फीचर्स। ओके, सो वर्किंग में देखो यहाँ पर क्या बोला गया है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर आता है नेम नोड। नेम नोड क्या है? ये आपका लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम या फिर जेएनयू कमोडिटी हार्डवेयर जैसे होते हैं उसी तरीके से इसको स्टोर करता है। Name node keeps track of where data blocks is stored for a particular file. So data block को कैसे स्टोर किया गया है ये बताता है, ठीक है। नेम नोड को हम बोल सकते हैं मास्टर नोड।
एग्जाम में कई बार नेम नोड की जगह मास्टर नोड लिखा हो तो कंफ्यूज नहीं होना है। नेम नोड एक मास्टर नोड होता है एंड इस पे काफी सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं। सो, इसकी पहली रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि it manages the file system name space. It manages the file system name space. Okay, दूसरी रिस्पॉन्सिबिलिटी नेम नोड की ये होती है, it regulates client access to file. It regulates clients access to file, यानी कि कोई क्लाइंट अगर अपनी फाइल को यूज करना चाहता है, अपनी फाइल का एक्सेस चाहता है, तो उसके लिए भी नेम नोड की ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तीसरी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी नेम नोड की ये है कि it also execute file system operations, जैसे कि फाइल्स को रीनेम करना है, क्लोज करना है, किसी डायरेक्टरी को ओपन करना है, क्लोज करना है, किसी छोटी फाइल के साथ आपने कोई भी टास्क परफॉर्म करना है, ये सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नेम नोड यानी कि मास्टर नोड की ही होती है। ओके, सो आई होप आप लोग इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझ चुके हो। नेक्स्ट आ जाता है data node. So data node क्या है? ये कमोडिटी हार्डवेयर है जिसमें having J N U, having G N U Linux operating system and data node software. So इसके अंदर आपके पास लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है और डेटा नोड सॉफ्टवेयर भी होता है। जैसे नेम नोड के अंदर लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, नेम नोड सॉफ्टवेयर होता है। ओके, हर एक नोड में अब आप देख सकते हो इस नेम नोड के साथ चार डेटा नोड्स जुड़े हुए हैं। ओके, हर एक नोड में, क्लस्टर के हर एक नोड में there will be a data node. ठीक है, there will be a small data node and इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, जो भी डेटा स्टोरेज होता है उसको मैनेज करने के लिए ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके अलावा data node read and write, read and write operations, किसी भी फाइल पे क्लाइंट की रिक्वेस्ट अगर आती है कि उस फाइल में रीड करो, उस फाइल में राइट करो, उनके रिक्वेस्ट के अकॉर्डिंग कोई भी चेंजेस अगर करने होते हैं तो वो भी डेटा नोड करता है। They also perform operation such as किसी भी फाइल को अगर उनको ब्लॉक करना है, किसी फाइल को ओपन करना है, किसी फाइल को क्रिएट, डिलीट या फिर रेप्लिकेट करना है नेम नोड की इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से, तो वो सब काम भी डेटा नोड अपने एंड पर करता है। ओके, तीसरा यहाँ पर आ जाता है ब्लॉक। सो ब्लॉक क्या होता है? Generally the user data is stored in the files of H D F, H D F S and the file in a file system will be divided into one और मोर सेगमेंट्स। जैसे मैंने आप लोगों को बताया, स्टोरेज के लिए उसको डिफरेंट ब्लॉक्स में स्टोर किया जाता है। जैसे ये ब्लॉक्स है, देखो अलग-अलग ब्लॉक्स हैं। 128 कितना मैंने आपको बताया था, 128 एमबी एक ब्लॉक का साइज होता है।
ठीक है, कई जगह पर मे बी आप लोगों को 64 एमबी भी देखने को मिलेगा। अगर आपने ऐसा कहीं पे पढ़ा है तो आप लोग पुराना डेटा पढ़ रहे हो, इसको याद रखिए, करंट डेटा के हिसाब से 128 एमबी इसका बाय डिफॉल्ट ब्लॉक साइज होता है, but it can be increased as per the need to change in H D F C, HDFS configuration. So जैसे जैसे उसकी कॉन्फ़िगरेशंस चेंज होती रहती हैं, इसको भी आप चेंज कर सकते हो समय के साथ साथ। ओके, सो ये थी इसकी वर्किंग एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी हर एक पर्टिकुलर नोड की। नेक्स्ट आ जाते हैं features of HDFS। So features में पहला आता है data replication. Data replication, okay. So this is used to ensure that the data is always available and prevents data loss. So data जो है वो हमेशा अवेलेबल है। इसको एक एग्जाम्पल के साथ बताती हूँ। आप सभी देखो आज के समय में बिग डेटा यूज कर रहे हो, कैसे? आप सभी फेसबुक का एग्जाम्पल लेते हैं, फेसबुक यूज कर रहे हो या फिर इंस्टाग्राम यूज कर रहे हो या फिर कोई भी सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट आप यूज कर रहे हो, है ना। सो, उसमें क्या होता है, बहुत सारे लोग होते हैं, लाखों के हिसाब से लोगों की आईडी बनी होती है, उनकी इमेजेस होती हैं, उनके वीडियोस होते हैं, उनकी कोई भी फाइल्स होती हैं, ठीक है। अब आप उनमें से, उन लाखों लोगों में से आप कैसे अपना अकाउंट सर्च करते हो और आपका अकाउंट सर्च करने पर आपको एग्जैक्टली आपका अकाउंट कैसे कितनी देर पे मिल जाता है, ये सब चीजें डेटा रेप्लिकेशन करता है। ये बोलता है कि आपका जितना भी डेटा स्टोर किया है वो हमेशा आपके लिए अवेलेबल है एंड डेटा सिक्योरिटी की भी ये हमें गारंटी देता है कि आपका कभी भी डेटा लॉस नहीं होगा, आप चाहे उसको कभी भी सर्च कर सकते हो। मान लीजिए आपके सिस्टम में कभी भी कोई एक डेटा नोड जो है वो क्रैश हो जाता है या फिर कोई भी हार्डवेयर फेलियर हो जाता है। सो HDFS की ये एक प्लस पॉइंट भी है, ये एडवांटेज भी है कि अगर इसमें डेटा लॉस हो भी जाए तो उसको इजीली रिट्रीव किया जा सकता है, वो भी कम समय में। दूसरा है fault tolerance and reliability. HDFS ability to replicate file block and store them across nodes in a large cluster ensures fault tolerance and reliability. यानी कि रिलायबिलिटी है, हम जो भी डेटा उसमें स्टोर कर रहे हैं। हायर अवेलेबिलिटी, जैसे कि अभी हमने बात किया कि जो भी चीज हम इसमें स्टोर करते हैं, नेम नोड और डेटा नोड हमें हमेशा प्रोवाइड करवा देते हैं, हमेशा हमारे लिए अवेलेबल है ताकि हम अपने डेटा को इजीली कम समय में एक्सेस कर सकें। Scalability means because HDFS stores data on various nodes in the cluster. So देखो डिफरेंट नोड्स में।
डिफरेंट क्लस्टर्स में डेटा को स्टोर किया जाता है, ठीक है। सो इसलिए क्या है, स्केलेबिलिटी यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट फीचर ये प्रोवाइड कराता है, जिससे हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, इजीली एक्सेस कर सकते हैं अपने डेटा को। हायर थ्रूपुट मींस HDFS जैसे बताया कि डिस्ट्रीब्यूटेड, डिस्ट्रीब्यूटेड मैनर में डेटा को स्टोर करता है एंड डेटा यहाँ पर पैरेलल एंड क्लस्टर दोनों ही तरीकों से प्रोसेस किया जा सकता है, ठीक है। सो इसीलिए हाई थ्रूपुट उसमें ऐड होती है। Next is data locality. So HDFS data nodes और नेम नोड्स को इस तरह, इस तरह से इंटरनली यूज करता है, इतने फास्ट प्रोसेसिंग के साथ यूज करता है कि डेटा आपको बहुत इजीली मिल जाएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि थाउजेंड्स ऑफ डेटा में से, बिग डेटा के अंदर में से आप अपनी फाइल कुछ सेकंड्स में ढूंढ पा रहे हो। ओके, सो ये इसके कुछ फीचर्स हैं, प्लस पॉइंट्स हैं। Now we will discuss the benefits. Okay, so benefit में पहला आ जाता है कॉस्ट इफेक्टिवनेस। जैसे मैंने बताया ज्यादा एक्सपेंसिव नहीं है इसका, जो ऑफ द शेल्फ हार्डवेयर है वो एक्सपेंसिव नहीं है, स्टोरेज कॉस्ट भी ज्यादा नहीं है क्योंकि HDFS open source है, इसकी कोई भी लाइसेंसिंग की फीस नहीं है, इसलिए ये कॉस्ट इफेक्टिव है। लार्ज वॉल्यूम ऑफ डेटा को यहाँ पर हम स्टोर कर सकते हैं, कोई भी टाइप का डेटा हो, आपका एमबी, जीबी, टीबी, ये तो नॉर्मल कोई भी कहीं पर भी हम स्टोर कर सकते हैं। अगर आप लोगों का डेटा पेटाबाइट, एक्साबाइट, कुछ भी लार्ज अमाउंट का डेटा होता है उसको भी यहाँ पर स्टोर कर सकते हैं। और चाहे आप लोगों का डेटा स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में है या फिर अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में है, उसको भी आप इजीली स्टोर कर सकते हो। Fast recovery from hardware failure, जैसे मैंने बताया अगर कोई आपके सिस्टम में डिफेक्ट आ जाता है, कोई फॉल्ट आ जाता है, तो HDFS में इतनी पावर होती है कि वो उसको खुद से क्लियर कर सकता है, खुद से रिजॉल्व कर सकता है। इस तरीके से उसको डिजाइन किया गया है। Portability, HDFS is portable across all the hardware platforms, यानी कि आप इसको कहीं पे भी यूज कर सकते हो। आप लोग चाहे विंडोज की बात करो, विंडोज में इसको यूज कर सकते हो, आप लोग इसको लाइनक्स में यूज कर सकते हो, मैक ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, कहीं पर भी आप इसको यूज कर सकते हो किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम में। Streaming data access means HDFS is built for high data throughput. ये हमने इसके एडवांटेजेस में देखा था, which is best for access of streaming the data. ठीक है, हाई थ्रूपुट है, इसीलिए डेटा स्ट्रीमिंग इसकी मदद से बहुत ही ज्यादा इजी हो जाती है, right. So I hope students आप लोगों को ये टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो चुका है। अभी भी अगर कोई डाउट है तो आप इन नंबर्स पर भी कांटेक्ट कर सकते हो एंड ऐप पर जाकर इसकी सारी जानकारी ले सकते हो। ये कोर्सेज डेफिनेटली आप लोगों को बहुत ज़्यादा मदद करेंगे। So thank you so much for watching the session and I wish you all.